हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में सीखने जा रहे हैं कि कैसे हम strike price का सिलेक्शन करते हुए हम अपने लिए परफेक्ट एंट्री पॉइंट फाइंड कर सकते हैं। अगर आप options trading में, स्पेशली यहाँ पे अगर हम बात करें ऑप्शंस बाइंग में, अगर आपको प्रॉफिट बनाना है तो सबसे पहले आपको सही strike price का सिलेक्शन करना जरूरी है और काम यहीं पे खत्म नहीं होता। उसके बाद आपको अपने लिए परफेक्ट और सटीक एंट्री पॉइंट भी फाइंड करना होगा, तभी आप ऑप्शंस बाइंग से प्रॉफिट बना सकते हैं। Otherwise options trading specially options buying से प्रॉफिट बना पाना बहुत ज्यादा मुश्किल होगा। तो चलिए हम इसी चीज को इस वीडियो में सीखेंगे कि कैसे हम अपने लिए सही strike price का सिलेक्शन करते हुए परफेक्ट एंट्री पॉइंट फाइंड कर सकते हैं। यहाँ पे हम निफ्टी के ऑप्शन चेन पे ही आ गए। अब निफ्टी के अगर हम ऑप्शन चेन को देखें तो देख सकते हो मॉर्निंग से ही ये आपका 18,600 के आसपास ट्रेड करता हुआ दिख रहा, जबकि आज एक मेजर इवेंट भी था, आरबीआई का मॉनेटरी पॉलिसी था, यानी मेजर इवेंट होने के बावजूद भी ये आपका एक पार्टिकुलर रेंज में मूव करता हुआ दिख रहा है। और हमें यही चीज सीखना है कि अगर प्राइस आपका एक पार्टिकुलर रेंज में मूव करता हुआ दिख रहा है तो उस रेंज बाउंड मूव से हम कैसे ऑप्शंस बाइंग में प्रॉफिट बना सकते हैं, क्योंकि अगर मार्केट में मोमेंटम है तो स्पेशली ऑप्शंस बाइंग में प्रॉफिट बनाना आसान हो जाता है अगर हम मोमेंटम के डायरेक्शन को प्रेडिक्ट करके सही तरीके से उसको कैच करें तो। लेकिन अगर रेंज बाउंड मार्केट होता है तो चाहे आप यहाँ पे कॉल ऑप्शंस बाई कर लो या पुट ऑप्शंस बाई कर लो, प्रॉफिट बना पाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो यही चीज हमें सीखने की जरूरत है कि रेंज बाउंड मार्केट में हम कैसे सही strike price का सिलेक्शन करते हुए अपने लिए परफेक्ट एंट्री पॉइंट फाइंड करेंगे। और ये सारा कुछ आपको सीखने की जरूरत है, क्योंकि मैक्सिमम टाइम लगभग अगर आप पूरे हिस्टोरिकल डेटा को उठा कर देख लो तो मार्केट लगभग आपका 60% टाइम आपका मोमेंटम नहीं दिखाता, एक पार्टिकुलर रेंज में मूव करता हुआ देखने को मिलता है। इसलिए हमें मैक्सिमम मार्केट जो देखने को मिलेगा रेंज बाउंड मार्केट ही देखने को मिलेगा, और इसके लिए हमें अपने आप को प्रिपेयर करना होगा अगर हमें ऑप्शन से प्रॉफिट बनाना है तो। तो चलिए इसी को हम सीखते हैं। तो अगर हम बात करें मॉर्निंग से निफ्टी आपका एक पार्टिकुलर लेवल 18,600 के आसपास ही मूव करता हुआ हमें देखने को मिल रहा है। तो अब यहाँ पे हमें strike price का सिलेक्शन कैसे करना है और हमें यहाँ पे सबसे ज्यादा प्रेफर क्या करना है, मैंने आपको पिछले कई वीडियो में बताया और रेगुलर बताते रहता हूं कि सबसे पहला प्रेफर आपको करना है in the money strike price का सिलेक्शन करना है, या नहीं तो एट द मनी, और वर्स्ट केस में आपको ओटीएम पे जाना है। हमें ओटीएम पे जाना बहुत कम प्रेफर करना है। तो अब देखिए प्राइस आपका 600 के आसपास मूव कर रहा है, कभी भी ये आपका 550 पे चला जाता है, कभी 650 पे आ जाता है। तो हमें एग्जैक्टली पता नहीं है कि कौन सा हमारे लिए आईटीएम होगा, कौन सा एटीएम होगा। तो यहाँ पे हमें एक फॉर्मूला यूज करना है। हम यहाँ पे तीन strike price का सिलेक्शन करेंगे, जहां पे ट्रेड कर रहा है वो, यानी इसके पुट ऑप्शंस और कॉल ऑप्शंस दोनों के चार्ट को ओपन करेंगे। 50 पॉइंट नीचे, इसके नीचे जो strike price है इसके भी पुट ऑप्शंस और कॉल ऑप्शंस दोनों के चार्ट को ओपन करेंगे, और 50 पॉइंट ऊपर इसके भी पुट ऑप्शंस और कॉल ऑप्शंस दोनों के चार्ट को ओपन करेंगे। यानी यहाँ पे हम 6 चार्ट ओपन करेंगे, 6 कॉल ऑप्शंस वाला, 3 कॉल ऑप्शंस वाला और 3 पुट ऑप्शंस वाला, इन सारे strike price का। तो चलिए इन सारे चार्ट को ओपन करते हैं और फिर वहां पे अपने लिए हम परफेक्ट और सटीक एंट्री पॉइंट फाइंड करने की कोशिश करते हैं। और उसके अलावा इस चार्ट पे आपको एक काफी यूनिक फीचर भी दिया गया, वो मैं आपको अपडेट करूंगा बाद में। उससे पहले यहाँ पे हमारा ट्रेडिंग सेटअप क्या होगा, हम कैसे अपने लिए परफेक्ट एंट्री पॉइंट फाइंड करेंगे वो हम सीख लेते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम आ गए 18,650 के पुट ऑप्शंस पे। तो सबसे पहले हम 18,650 के पुट ऑप्शंस पे क्यों आए, क्योंकि मार्केट के सेंटिमेंट को भी हम थोड़ा बहुत कोशिश करेंगे फाइंड करने की। सेंटिमेंट को अगर हम फाइंड करें तो स्लाइटली सेंटिमेंट आपका कॉशियस टू निगेटिव ही रहा। मतलब यहाँ पे सबसे पहले हमें डाउन साइड की तरफ जाते हुए ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करने की कोशिश करना, तो कुछ ना कुछ आपको मार्केट सेंटिमेंट का हेल्प लेना पड़ेगा, ब्लाइंडली आप ऐसे काम नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए सबसे पहले हम क्या किए हैं, 18,600 के आसपास मार्केट मूव कर रहा था, तो इससे स्लाइटली ऊपर 18,650 के पुट ऑप्शंस का हमने सिलेक्शन किया, जो कि हमारे लिए का, क्या काम करेगा, आईटीएम के रूप में काम करता हुआ दिखेगा। अब यहाँ पे हमें अपने लिए परफेक्ट एंट्री पॉइंट फाइंड करने की जरूरत है। उसके लिए हम चार्ट के हिस्टोरिकल डेटा को देखते हैं या फिर कैंडलस्टिक की मदद लेंगे। अगर हम इस चार्ट के हिस्टोरिकल डेटा को देखें तो ये एक्सपायरी में स्टार्टिंग से ही ये जो लेवल है ये हमारे लिए सपोर्ट के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है, और ये जो लेवल है आपका 50 का लेवल है जो कि क्रूशियल सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है। अब हमें क्या करना, हमें वेट करना, अगर प्राइस 50 के करीब आता है तो इसके नीचे छोटा सा हम एसएल लगाएंगे और फिर यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। कब? जब आपके सेलर्स यहाँ पे कमजोर होंगे। हमें दो एक्टिविटी देखना है, सेलर्स का कमजोरी फाइंड करना और दूसरा जो बायर्स हैं उसके स्ट्रेंथ को फाइंड करना, यानी बायर्स स्ट्रांग हो रहा और सेलर्स कमजोर हो रहा, मतलब यहाँ पे सिस्टमैटिक पावर का ट्रांसफर हो रहा फ्रॉम सेलर्स टू बायर्स, तभी हम यहाँ पे मार्केट में अपने लिए परफेक्ट एंट्री पॉइंट फाइंड करेंगे। अब देखिए प्राइस आपका इसके करीब आया और यहाँ पे long tail at the bottom बनना स्टार्ट हो गया, मतलब यहाँ पे सेलर्स कमजोर होना स्टार्ट हो गए और बायर्स स्ट्रांग बनना स्टार्ट हो गए। अब यहाँ पे हमें एक स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल चाहिए। अब देखिए ये स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल बनते ही हम इस लेवल के आसपास बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे और ये जो लेवल आपका बनता हुआ दिख रहा है लगभग आपका 60 के करीब ये लेवल है। यहाँ पे मैं आपको दिखा भी देता हूँ। इस लेवल की अगर हम बात करें देख सकते हैं आपका 60 के करीब ये लेवल बनता हुआ दिख रहा है, मतलब यहाँ पे हमारा जो एंट्री पॉइंट बनेगा 60 के करीब बनेगा। और टारगेट प्राइस की बात कर ले तो प्रीवियस स्विंग है ये और ये हमारा टारगेट प्राइस बन जाएगा, यानी 100 के करीब यहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक करके 40 पॉइंट का प्रॉफिट लेके निकल जाएंगे। लेकिन अगर आप चाहो तो यहाँ पे कैंडल स्टिक का मदद लेते हुए, यानी कैंडल्स का मदद लेते हुए आप यहाँ पे और कंटिन्यू कर सकते हो। जब तक हमें कैंडल वीकनेस का साइन नहीं देता बायर्स में, तब तक आप यहाँ पे पोजीशंस को ट्रेलिंग एसएल के जरिए कंटिन्यू कर सकते हो। यहाँ पे देखिए हमें वीकनेस का साइन दिया, long tail at the top, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, प्रॉफिट बुक करके निकल जाएंगे, जो कि आपका 105 के आसपास होगा। यहाँ पे आपको 4 पॉइंट और यानी ओवरऑल 45 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाएगा। तो यहाँ पे आप एक चीज देखना है कि यहाँ पे हमने क्या फाइंड किया। सबसे पहले एक और चीज आपको बताना चाहूंगा, यहाँ पे हमारा जो टाइम फ्रेम है वो 5 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है, क्योंकि यहाँ पे हम intraday trading strategy find करने की कोशिश कर रहे हैं। और यहाँ पे अगर हमें स्पेशली ऑप्शंस बाइंग में प्रॉफिट बनाना है तो हमें क्या फाइंड करना है, हमें फाइंड करना है मोमेंटम। चाहे वो मोमेंटम छोटा ही क्यों ना हो, हमें वही मोमेंटम फाइंड करने की जरूरत है। अगर मोमेंटम बिल्कुल भी नहीं आता है तो फिर वहां से प्रॉफिट बनाना बहुत ज्यादा मुश्किल है, आप प्रॉफिट नहीं बना सकते ऑप्शंस बाइंग से। हमें थोड़ा बहुत मोमेंटम चाहिए। यहाँ पे भी ज्यादा मोमेंटम नहीं आया, बस आपका 5, 10, 15 और मोस्टली आप बोल सकते हैं कि 20 मिनट के लिए मोमेंटम आया और उसी 20 मिनट में हम प्रॉफिट बना सकते हैं। उसके बाद प्रॉफिट बना पाना बहुत ज्यादा मुश्किल होगा। और ये मोमेंटम को हमने कैसे फाइंड किया, प्राइस आपका सपोर्ट लेवल करीब आया। अब यहां से दो ही काम हो सकता था, आइदर यहां से प्राइस और नीचे जाता है या फिर यहां से और ऊपर जाता। अगर नीचे जाता है तो ये आपका क्रूशियल सपोर्ट लेवल था, लगभग 3-4 दिन का सपोर्ट लेवल था। प्राइस अगर यहां से नीचे जाता तो एटलीस्ट 20 से 40 पॉइंट का डाउनफॉल मूव जरूर दिखाता, और अगर प्राइस यहां से ऊपर जाता है तो सेम 20 टू 40 पॉइंट का अपसाइड मूव जरूर दिखाता। तो इसी मोमेंटम को ध्यान में रखते हुए हम यहाँ पे क्या किए, अपने लिए परफेक्ट एंट्री पॉइंट फाइंड किए हैं। उसके अलावा हम यहाँ पे इसके कॉल ऑप्शंस को भी देखना चाहेंगे कि क्या यहाँ पे भी हमें इस तरह का कुछ एंट्री पॉइंट मिलता हुआ दिखा है। वहीं अगर हम 18,650 के कॉल ऑप्शंस की बात करें, इसके भी 5 मिनट वाले टाइम फ्रेम में ही आते हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपका राउंडिंग टॉप पैटर्न का फॉर्मेशन बनता हुआ दिखा और ये हमारा नेक लाइन बन गया। और ये जो नेक लाइन बनता हुआ दिखा, ये लेवल कौन सा है, ये लेवल आपका 60 के आसपास। और जैसे ही नेक लाइन को ब्रेक किया, कैंडल में स्ट्रेंथ है, तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पे हमारा एसएल क्या होगा, अगर हम एसएल की बात करें तो ये लेवल एसएल बनेगा जो कि आपका 85 के आसपास होगा। और अगर हम यहाँ पे 60 पे एंट्री ले रहे हैं तो टारगेट प्राइस पहला क्या होगा, 50 का होगा। यानी यहाँ पे जो हमारा टारगेट बन रहा है 10 पॉइंट का और जो एसएल बन रहा है 25 पॉइंट का, यानी हम 10 पॉइंट के प्रॉफिट के लिए 25 पॉइंट रिस्क पे नहीं डाल सकते। यानी यहाँ पे हमारा रिस्क रिवॉर्ड हमारे फेवर में नहीं है। और एट लास्ट आपको ये भी चेक करना है कि रिस्क यानी यहाँ पे हमारे लिए एसएल कितना बन रहा और रिवॉर्ड that means to हमारा यहाँ पे टारगेट कितना बन रहा है। और ये हमारे फेवर में तभी हम ट्रेड लेंगे, अदरवाइज हम ट्रेड नहीं लेंगे। जैसे इस केस में यहाँ पे हम ट्रेडिंग पोजीशंस अवॉइड करेंगे। अगर आप ऐसे ही ब्लाइंडली यहाँ पे एंट्री ले लेते हो तो आप यहाँ पे आसानी से ट्रैप में फंस सकते हो। इसलिए ऑप्शंस में इस तरह का बहुत सारे ट्रैप आपको रेगुलर बेसिस पे देखने को मिलेंगे। ये चीज आपको संभल के और सोच समझ के बच के चलना है, तभी आप प्रॉफिट बना सकते हैं अपने ट्रेड से। तो यहाँ पे मैं आपको एक और चीज अपडेट करना चाहूंगा। एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपको strike price में चेंजेस करने हैं तो यहाँ पे आपको स्पेशल सा फीचर दिया गया। सपोज that यहाँ पे हमने 18,650 का strike price लिया, लेकिन इंस्टेंटली अगर हमें strike price चेंजेस करना होगा तो हम यहाँ पे आसानी से कर सकते हैं। ये धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में स्पेशल सा फीचर दिया गया, आपको सिंपली ये वाला strike price चूज करना और यहाँ पे आप इसके चार्ट को आसानी से ओपन कर सकते हैं। देख सकते हैं इसका चार्ट हमें यहाँ पे ओपन होता हुआ दिख जाएगा। लेकिन अगर हमें यहाँ पे बाई सेल करना है तो यहाँ पे बाय और सेल का ऑप्शन है, इसके जरिए भी बाई सेल कर सकते हैं। लेकिन अगर आप दूसरे के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म की बात करो तो उसके लिए सबसे पहले आपको इस strike price को अपने वॉच लिस्ट में ऐड करना होगा, फिर जाके आप उसका चार्ट ओपन करके फिर वहां से आप एनालाइज कर सकते हैं, जिसमें हमें अच्छा खासा टाइम वेस्ट हो जाता है और हम सही टाइम पे मार्केट में एंट्री नहीं कर पाते, हम कई बार मोमेंटम को मिस कर देते हैं। इसलिए धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में या फिर ऑप्शन चेन में ये सारे फीचर्स दिए गए। और यहाँ पे अगर आपको एक्सपायरी भी चेंज करना हो तो देख सकते हैं एक क्लिक पे आपका एक्सपायरी भी चेंज हो जाएगा। तो इस फीचर का अगर आप फायदा उठाना चाहते हैं तो आप धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में अपना Demat account ओपन कर सकते हैं। इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और अगर आपका धन में ट्रेडिंग और Demat account पहले से है तो आप लॉगिन करके ऑप्शन चेन के जरिए इस फीचर का फायदा उठा सकते हैं। अगर आप इस फीचर के बारे में पहले से जानते हैं ठीक है, नहीं जानते हैं तो आप आगे से इसका इस्तेमाल करना शुरू कर दीजिए। ये options trading में बहुत ज्यादा काम आता है और ऑप्शन चेन को देखते हुए भी आप सारा काम कर सकते हैं, आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं है। वैसे अगर हम दूसरे strike price की बात कर ले तो यहाँ पे अब हम आ जाते हैं 18,600 के पुट ऑप्शंस को, और हम वहां पे strike price का ही बताए थे कि एक क्लिक पे हम दूसरे strike price का भी चार्ट ओपन करके बहुत जल्दी एनालिसिस कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम क्या करें, अब यहाँ पे हम जो strike price ले रहे हैं एटीएम वाला strike price ले रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए क्या कुछ चेंजेस हो रहा। अगर हम आईटीएम से एटीएम पे आते हैं तो क्या कुछ चेंजेस हो रहा वो भी आपको समझने की जरूरत है। पिछले वाले strike price में हमें लगभग 40 टू 45 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी सेम स्टोरी है। यहाँ पे लगभग आपका 33 के आसपास हमें क्या देखने को मिला है, एक डिमांड जोन यानी सपोर्ट जोन देखने को मिला है, और वो सपोर्ट जोन हमें प्रीवियस strike price में 50 के आसपास देखने को मिला था। अब यहाँ पे भी प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ निकला और इसी लेवल के आसपास क्या करेंगे, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे और लगभग हम 70 के आसपास अपना प्रॉफिट बुक करेंगे। यानी यहाँ पे मेरा जो प्रॉफिट होगा वो लगभग 35 पॉइंट का होगा। और अगर हम कैंडलस्टिक के बेसिस पे निकलते हैं तो लगभग यहाँ पे हमें 38 टू 40 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाएगा। तो इस तरीके से जहाँ पे हमें 40 टू 45 पॉइंट का प्रॉफिट मिल रहा था, वहाँ पे हमें 35 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा है। यानी हम जैसे जैसे आईटीएम से एटीएम या फिर ओटीएम जाएँगे, हमारा जो प्रॉफिट है वो धीरे धीरे कम होता जाएगा। यानी सेम पॉइंट का मोमेंटम हमें स्पॉट में देखने को मिलेगा, लेकिन ऑप्शंस में हमें यहाँ पे कम मोमेंटम देखने को मिलेगा। इसलिए हमेशा आपको आईटीएम में जाना ज्यादा प्रेफर करना है अगर आपके पास ज्यादा पैसा नहीं है, क्योंकि आईटीएम में strike price का प्रीमियम ज्यादा होता है और हमें ज्यादा फंड चाहिए, तो आप मैक्सिमम एटीएम पे आ सकते हैं, एटीएम से ज्यादा नीचे आपको नहीं जाना है।
इसके बाद यहाँ पर देखिए कि एस।
यहाँ पे एक और चीज जो मैंने आपको प्रीवियस एग्जांपल में रिस्क रिवॉर्ड रेशियो की बात करें, तो यहाँ पे हमारा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो क्या था, हम प्रीवियस एग्जांपल में भी बात करेंगे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमारे लिए छोटा सा एसएल बनेगा और यहाँ पे हमारा एंट्री पॉइंट बनेगा, यानी हमारा एसएल काफी छोटा सा होगा। और अगर हम टारगेट की बात करें तो फर्स्ट टारगेट एनी हमारा यही बनेगा। तो देख सकते हैं हमारा जो रिस्क है वो बहुत छोटा लग रहा है और जो रिवॉर्ड है बहुत बिग लग रहा है। अगर हम प्रीवियस एग्जाम्पल पे भी आते हैं, 18,650 के कॉल ऑप्शंस पे भी यहाँ पे अगर हम आते हैं, पुट ऑप्शंस की बात कर लें, तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि काफी हद तक जो हमारा यहाँ पे एंट्री पॉइंट बन रहा है इसी लेवल के आसपास एंट्री पॉइंट बन रहा है और एसएल हमारा इसी लेवल के आसपास बनेगा। तो जो हमारा रिस्क है वो काफी छोटा सा है और रिवॉर्ड जो है वो काफी बिग है। तो हर एक जगह आपको यही चीज देखना है कि यहाँ पे हमारा जो रिस्क होगा वो बहुत कम होना चाहिए और रिवॉर्ड ज्यादा होना चाहिए। स्पेशली अगर हम ऑप्शंस की बात कर रहे हैं तो अगर हमारा रिस्क वन रुपीज है तो हमें रिवॉर्ड यहाँ पे मिनिमम थ्री रुपीज मिलना चाहिए, यानी risk reward ratio one is to three होना चाहिए। इन जनरल केस हम वन इज टू टू में जाते हैं, लेकिन अगर हम पार्टिकुलर strike price को देखते हुए ट्रेडिंग पोजीशंस ले रहे हैं तो वन इज टू थ्री से रिस्क रिवॉर्ड में ही ट्रेड लेंगे, उससे कम में हम ट्रेड नहीं लेंगे। ये भी चीज आपको समझने की जरूरत है। वहीं अगर हम और पीछे चलते हैं और यहाँ पे अगर हम 18,550 के पुट ऑप्शंस का सिलेक्शन करते हैं, यानी यहाँ पे हम आ गए ओटीएम में। ओटीएम में अगर हम सिलेक्शन करते हैं तो यहाँ पे भी जो हम एंट्री लेंगे लगभग 25 के आसपास एंट्री लेंगे और प्रॉफिट बुकिंग जो हमारा होगा वो 50 के आसपास होगा। यानी यहाँ पे मेरा सिर्फ 25 पॉइंट का प्रॉफिट मिल रहा है, यानी सबसे पहला प्रॉफिट था 40 टू 45 पॉइंट का, फिर वो घट के आया 35 पॉइंट, फिर वो प्रॉफिट घट के आ गया 25 पॉइंट का, यानी 40 45, फिर 35, फिर 25। इस तरीके से देखिए आपका प्रॉफिट ग्रेजुअली डिक्रीज हो रहा है जैसे हम आईटीएम, एटीएम, ओटीएम की तरफ जा रहे हैं। तो इसलिए आपको हमेशा आईटीएम में ही ट्रेड करना ज्यादा प्रेफर करना है, नहीं तो आप इन सब में भी कर सकते हैं, बस आपको प्रॉफिट थोड़ा सा कम मिलेगा और कई बार आप बिना प्रॉफिट के भी ट्रेड क्लोज करने की जरूरत पड़ेगी अगर मोमेंटम काफी कम आया तो।
तो यहाँ पे भी हमें प्रॉफिट मिलता हुआ दिख गया और यहाँ पे भी लॉन्ग टेल लैडर टॉप मिला, तो यहाँ पे भी हम एग्जिट कर सकते हैं अगर हम यहाँ पे प्रॉफिट बुक नहीं किए हैं तो। वहीं अगर हम इसके कॉल ऑप्शंस की भी बात कर लें तो यहाँ पे भी देखिए सेम कुछ हमें देखने को मिला। यहाँ पे भी क्या कुछ हुआ है, राउंडिंग टॉप पैटर्न का फॉर्मेशन देखने को मिला। यहाँ पे हम एंट्री ले सकते हैं, लेकिन एसएल हमें यहाँ पे रखना पड़ेगा। और यहाँ पे आप एक और चीज बोल सकते हैं कि प्रीवियस एग्जांपल में हमें सिस्टमैटिक पावर का ट्रांसफर देखने को मिला था, लेकिन यहाँ पे हमें उस तरह का सिस्टमैटिक पावर का ट्रांसफर देखने को नहीं मिला और उस तरह का कॉन्फिडेंस भी हमें नहीं मिल रहा है कि यहाँ पे हम इस ट्रेड को एग्जीक्यूट कर सके। तो ये सारा पॉइंट को देखते हुए आप अपने लिए सटीक strike price का सिलेक्शन कर सकते हैं। और इससे रिलेटेड अगर आपको कुछ भी कंफ्यूजन हो, डाउट हो, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहां पे आपको प्रॉपर आंसर किया जाएगा। सो that's all, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आया प्लीज लाइक करके एनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, जय हिंद।